बोलो हर हर महादेव महाशिवरात्री का शब्द अर्थ है शिव की महान रात महाशिवरात्री ब्रमांड की दो सबसे बड़ी शक्तियों बगवान शिव और माता पार्वती के मिलन का उस्सव है शिवरात्री हर महिने आती है परन्तु महाशिवरात्री साल में एक बार ही आती है महाशिवरात्री हिंदु धरम का सबसे बड़ा त्योहार माना जाता है ऐसी मानिता है कि एस दिन बगवान शिव प्रकट हुए थे और इसी दिन आदी रात में बगवान शिव का निराकार से सकारोप में अवतरन हुआ था कहा जाता है कि हमें महाशिवरात्री की रात को सोना नहीं चाहिए क्यूंकि ऐसे माना जाता है कि बगवान शिव की पूजा करने और पूरी राट महाशिवरात्री का वर्त रखने से व्यक्ति क्रोध, वासना, लालच, आदी जैसे नकरात्मक विचारों पर निरंतर रख सकता है महाशिवरात्री की रात से पहले दिन वक्त उपवास रखते हैं, कुछ लोगों का बोजन केवल एक बार ही हो पाता है, जबकि कुछ लोग एक फल और दूद अहार का सिवन करते हैं इस दिन शिवलिंग को दूद, शेहट, काले तिल, गंगा जल आदी का उपयोग करके सनान कराया जाता है, इसके बाद शिवलिंग पर चंदन का लेप लगाया जाता है और ताजे फल और फूल चड़ाई जाते हैं महा शिवरात्री पर हमें रात्री जागरन करते हुए शिव का सहसनाम का पाट करना चाहिए, जो बक्त शिव की अरादना किये बगैर ही सोजाते हैं, उन्हें वर्त की उपासना का पूरण पल नहीं मिल पाता है इसलिए हमें रात्री जागरन से पहले शाम को सनान करके स्वच्च वस्तरदारन करने चाहिए और फिर ही शिव की अराधना करनी चाहिए महा शिव रात्री के दिन अगर हम शिव की सचे दिल से बक्ती करेंगे तो शिव हमारे सभी कश्टों को दूर कर देंगे और हम महादेव से जो मांगेंगे महादेव हमें जरूर देंगे अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कोमेंट सेक्षन में हर हर महादेव लिखना न बोलें अगर आप महादेव के बारे में और जानना चाहते हैं तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें